जय हिंद दोस्तों, आज के वीडियो में मैं इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ ओला के स्कूटर की service के क्या हालात हैं। मैं आपको बताता हूँ कि ओला स्कूटर परचेज करने के बाद मैं आपको क्या क्या परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो वीडियो को एंड तक देखें और अपने दोस्तों में सभी को इसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों इसको वीडियो को देख के अवेयर हो सकें। और अगर वो सोच रहे हैं ओला का स्कूटर लेना तो प्लीज़ इसको अवॉइड करें, नहीं तो आप भी आने वाले टाइम में परेशान हो सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक Ola S one pro second generation के टॉप मॉडल खड़ा हुआ है और ये जो स्कूटर है नरेश भाई का है, जो कि हमने जनवरी में ही परचेज किया था। इसमें बस छोटी सी दिक्कत क्या हुई थी कि इसकी ना बेल्ट टूट गई थी, जो टूटने के कारण हमने इसको छोड़ा। तो ola service centre जो कि Delhi में पड़ता है मोती नगर में। अब यहाँ पे ये देखो, एक तो इनके जो खड़ी करने की कंडीशन है ना, देखो नाले के ऊपर में स्कूटर खड़ा हुआ है। और हुआ क्या है कि ये जो स्कूटर को राइट साइड के जो बटन रहते हैं उसको कोई जो है रात में तोड़ के और वो बटन वटन सारे निकाल के लेके चला गया है, जबकि कंपनी कह रही है कि ये यहाँ से कोई तोड़ के ले गया। अगर मेरी स्कूटी जो है मैं service पे छोड़ रहा हूँ तो उसकी ज़िम्मेदारी जो है कंपनी की बनती है। अब कंपनी की हालत देख रहे हो, कहाँ नाले के ऊपर मैं छोड़ा हुआ है और यहाँ कोई सिक्योरिटी गार्ड भी नहीं है। और ये डेढ़ लाख के स्कूटर को ये ऐसे ही कबाड़े में फेंक देते हैं। और हालत देखो, कबाड़े में फेंकने के बाद ना ये सिक्योरिटी उसकी रखते हैं, ना उसका ये ध्यान रखते हैं कि कोई उसके साथ क्या छेड़छाड़ कर रहा है। तो आप सभी से बस यही निवेदन है कि अगर जो भी ओला का स्कूटर लेना चाहता है तो उसको प्लीज़ बोलें कि ओला का स्कूटर ना खरीदे, service बहुत घटिया, कंपनी बस आपको स्कूटर बेच के चेप रही है। बहुत ही छोटा सा वीडियो बनाया और मेरा सिंपली कहना बस ये है कि आप अगर ओला का स्कूटर लेना चाहते हैं तो भाई प्लीज़ अवॉइड करो, अवॉइड करो, अवॉइड करो, क्योंकि उसके बाद मैं ना ये स्कूटर की हालत बता देता हूँ। ये एक लाख सत्तर हज़ार रुपये ख़रीदा था जनवरी में कैश में, और इसकी जो बेल्ट जो है ना वो नौ हज़ार किलोमीटर चल के टूट गई। अब लगा लो इसके स्कूटर के पार्ट्स की हालत क्या है। और service में तो आपको जरा सी सी भी दिक्कत होगी ना, रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे। ये स्कूटर चार बार ख़राब हो चुका है और तीन बार ये लेके जा चुके हैं, और जबकि इसको जो लेके जाते हैं चार से पाँच दिन में ये आता है, और वो भी जब आता है जब इनको प्रेशर करते हैं भाई स्कूटर दो, स्कूटर दो, काम नहीं चल रहा। तो आप देख लो, अगर आप लोग फिर भी ये सब देखने के बाद में चाहते हो तो आइडिया लगा लो, पंद्रह दिन आपके पास रहेगा स्कूटर, पंद्रह दिन पड़ा रहेगा इनके शोरूम पर। और शोरूम पे से कुछ गायब भी हो गया ना तो शोरूम वाले ना सीधा हाथ खड़े कर देंगे, वो आप ही को झेलना है।